Hello students, good morning बेटा, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने YouTube channel skosalia education में। और बेटा आज हम पढ़ रहे हैं फिफ्थ क्लास की इंग्लिश का फोर्टीन्थ लेसन पुष्प की अभिलाषा। कि पुष्प की क्या इच्छा है। पुष्प मीन्स फूल, अभिलाषा मीन्स इच्छा। पुष्प की क्या अभिलाषा है, पुष्प क्या चाहता है, वो हमने इस लेसन में पढ़ना है। ये माखनलाल चतुर्वेदी जी ने लिखा है। चाह नहीं मैं सुरबाला के गहनों में गूथा जाऊं, चाह नहीं प्रेमी माला में बिंद प्यारी को ललचाऊं। तो इसमें पुष्प क्या कह रहा है, पुष्प की क्या इच्छा है कि मेरी इच्छा नहीं है कि मैं सुरबाला, सुरबाला मतलब देवताओं की बाला यानी कि अप्सराएं, अप्सराओं के गहनों में गूथा जाऊं, यानी कि वो गहने बनाऊं जिसमें कि अप्सराएं पहनती हैं। चाह नहीं प्रेमी माला में बिन प्यारी को ललचाऊं, और वो भी मेरी इच्छा नहीं है कि मैं उस माला में बिन जाऊं जो कि प्रेमी अपनी प्रेमिका को पहनाता है। चाह नहीं सम्राटों के शव पर हे हरि डाला जाऊं। और यहाँ पे फूल अपनी अभिलाषा बताता है कि ये भगवान मेरी यह भी इच्छा नहीं है कि मैं सम्राटों के शव यानी कि राजाओं के शवों पर, उनकी मृत्यु होने पर उनके शवों पर डाला जाऊं, मेरी यह भी इच्छा नहीं है। मौत हो जाती है तो फूल चढ़ाते हैं ना बेटा, तो ये फूल कह रहे हैं मेरी यह भी इच्छा नहीं है। चाह नहीं देवों के सिर पर चढ़ूं भाग्य पर इठलाऊं, और मेरी इच्छा यह भी नहीं है कि मैं देवताओं के सिर पर चढ़ूं, और ना मेरी इच्छा यह है कि मैं देवताओं के सिर पर चढ़ूं यानी कि देवताओं पे चढ़ाया जाऊं और अपने भाग्य पर इठलाऊं यानी कि घमंड करूं, नाज करूं कि मैं देखो देवताओं के ऊपर चढ़ाया जा रहा हूं। मुझे तोड़ लेना वनमाली उस पथ पर तुम देना फेंक। अब वो कह रहा है वनमाली यानी कि जो फूलों की रखवाली करता है उसको बोलते हैं वनमाली। है वनमाली मुझे तुम तोड़ लेना और उस पथ पर, उस रास्ते पर, पथ मीन्स रास्ता, उस रास्ते पर डाल देना। कौन से रास्ते पर? मातृभूमि पर शीश चढ़ाने जिस पथ जाए वीर अनेक। जिस रास्ते पर वीर लोग, महापुरुष लोग जो अपनी मातृभूमि पर, अपनी जन्मभूमि पर अपने जीवन को न्योछावर करने के लिए जाते हैं, मुझे उस भूमि पर डाल देना ताकि मैं वीरों के पैरों के तले आ जाऊं। यानी कि यहाँ पे पुष्प गर्व महसूस कर रहा है अपनी देशभक्ति पर, देशभक्त होने पर ही गर्व कर रहा है। तो उनकी इच्छा सिर्फ यही है कि वह मातृभूमि के काम आए, न तो अप्सराओं के गहनों में गूंथा जाए, न प्रेमी की माला में गूंथा जाए, ना ही देवी देवताओं पर चढ़ाया जाए। ऐसी कोई उसकी इच्छा नहीं है। सिर्फ फूल की यही इच्छा है कि उस जन्मभूमि पर तो अपने जीवन को न्यौछावर करने वाले वीर जाते हैं, उस रास्ते में उसको फेंक दिया जाए। ये कविता बेटा लिखी हुई है माखनलाल चतुर्वेदी जी ने। ये तो था सरलार्थ, और इसका प्रसंग हम कैसे लिखेंगे? यह पद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक झिलमिल भाग पांच की कविता पुष्प की अभिलाषा में से लिया गया है। इसके कवि कौन है? इसके कवि श्री माखनलाल चतुर्वेदी जी हैं। इस पद्यांश में कवि ने पुष्प की अभिलाषा, पुष्प की इच्छा के बारे में वर्णन किया है। ठीक है, अब बेटा कर लेते हैं इसके वर्ड मीनिंग, शब्दार्थ। अभिलाषा, अभिलाषा मीन्स कामना, इच्छा। देव, देवता। पथ, पथ मीन्स रास्ता। पुष्प, पुष्प मीन्स फूल। बिंद यानी कि बिंदना, पिरोना। मातृभूमि, जन्मभूमि, जिस भूमि में हम जन्म लेते हैं यानी कि अपना देश। वनमाली, वन का माली। माली कौन होता है? जो पेड़ पौधों की देखभाल करता है। शीश, सिर। सम्राट, राजा। सुरबाला यानी अप्सरा। तो ये हमारे वर्ड मीनिंग हो गए। अब बेटा इसके कर लेते हैं क्वेश्चन आंसर। फूल को किस किस चीज पर चढ़ने की चाहत नहीं है? फूल कौन कौन सी चीजों की इच्छा नहीं रखता, क्या कहाँ नहीं चढ़ना चाहता?
फूल को सुरबाला के गहनों में गूंथने, प्रेमी की माला में पिरोने, राजाओं के शव और देवताओं के सिर पर चढ़ने की चाहत नहीं है। अगला क्वेश्चन है बेटा, उसने वनमाली को क्या करने को कहा है? पुष्प ने वनमाली से अपने को तोड़कर उस मार्ग में फेंक देने को कहा है जिस मार्ग से मातृभूमि की रक्षा करने के लिए जीवन का बलिदान करने वाले वीर जाते हैं। अगला क्वेश्चन है बेटा, मातृभूमि पर शीश चढ़ाने जिस पथ जाएं वीर अनेक, यहाँ मातृभूमि पर शीश चढ़ाने से क्या तात्पर्य है? मातृभूमि पर शीश चढ़ाने से तात्पर्य है कि मातृभूमि की रक्षा करते हुए जीवन का बलिदान कर देना, यानी कि अपने जीवन न्योछावर कर देना। अगला क्वेश्चन बेटा, आपके आसपास बहुत सारे फूल होंगे, उन फूलों के नाम बताइए और आपको कौन सा फूल ज़्यादा पसंद है और क्यों पसंद है ये बताओ। तो बेटा इसका उत्तर रहेगा, हमारे आसपास गुलाब, गेंदा, कमल, सूरजमुखी, सदाबहार आदि काफ़ी फूल हैं और इन सब में से मुझे गुलाब का फूल पसंद है। क्यों पसंद है? क्योंकि इसकी सुगंध मुझे बहुत अच्छी लगती है। अगला क्वेश्चन है बेटा, चाह नहीं मैं सुरबाला के गहनों में गूंथा जाऊं। सुरबाला बहुत सारे गहने पहनती होंगी, तो आपके घर या आसपास की महिलाएं कौन-कौन से गहने पहनती हैं ये बताओ। हमारे आसपास की महिलाएं नथ, मंगलसूत्र, अंगूठी, कंगन, बाली, पजेब, हार आदि गहने पहनती हैं। यही पहनती हैं ना बेटा। किसी के आसपास कुछ और पहना जाता हो तो वो और भी लिख देना, ठीक है।
पुष्प की अभिलाषा की तरह आप अपने जीवन की अभिलाषा बताएं। अभिलाषा मीन्स बताया था ना, इच्छा। तो जैसे फूल की यहाँ पे अभिलाषा थी, इच्छा थी, इसी तरह तुम्हारी भी इच्छा है, होती है ना सभी की। तो क्या इच्छा है तुम्हें बताना है। कोई तुम में से चाहता होगा डॉक्टर बन जाऊं, कोई चाहता होगा मैं प्रधानमंत्री बन जाऊं, है ना। कोई डॉक्टर, कोई प्रधानमंत्री, कोई टीचर बनना चाहता होगा, है ना। तो जो भी तुम चाहते हो यहाँ पे लिख देना बेटा, ठीक है। अब ये जो प्रश्न है ये थोड़े बड़े प्रश्न है, इनको मैं लिख के बताऊंगी तुम्हें। अब हम आगे चलते हैं पाठ से आगे। धरती पर बहुत सारे रंग बिरंगे फूल होते हैं, होते हैं ना। उन फूलों में से एक फूल को फूलों का राजा कहा जाता है, कहा जाता है भाई, हाँ। उस फूल का नाम पता करें और उसके बारे में कुछ पंक्तियां लिखें। कौन सा फूल है जिसको फूलों का राजा कहा जाता है? हाँ, गुलाब। तो यहाँ हम लिखेंगे गुलाब को फूलों का राजा कहा जाता है। यह कांटों में खिलता है परंतु इसकी सुगंध बहुत अच्छी होती है। कांटे होते हैं इसके पौधे पे। यह लाल, पीला, गुलाबी, सफेद आदि कई रंगों का होता है। गुलाब के फूल से गुलाब जल निकलता है। गुलाब के जल, गुलाब के फूल को जब निचोड़ेंगे तो उसमें से जो रस निकलता है ना, उसको गुलाब जल कहते हैं, और जिसका कि प्रयोग दवाइयों में होता है। आंख में डालते हैं, होठों पे लगाते हैं ना, तो गुलाब बड़े काम की चीज है। पुष्प मातृभूमि पर शीश चढ़ाने वालों के पथ पर ही स्वयं को क्यों फेंका जाना पसंद करता है? क्यों चाहता है कि वो कि मुझे सिर्फ जिस रास्ते से देशभक्त जाते उसी रास्ते पर डाला जाए। क्यों? क्योंकि फूल में देशभक्ति की भावना है, वह अपने देश पर न्योछावर होना चाहता है, इसलिए वह चाहता है कि मुझे उसी रास्ते पर तोड़ के डाल दिया जाए जहां से मातृभूमि पर शीश चढ़ाने वाले जाते हैं। अब आगे बेटा भाषा की बात। वाक्य में आए पुष्प को और भी अनेक नामों से जाना जाता है। पुष्प के और भी नाम है ना, जैसे फूल, प्रसून, सुमन आदि। इसी तरह से आगे जो शब्द दिए गए हैं इनके भी दो दो पर्यायवाची लिखने हैं, दो दो और नाम इनके लिखने हैं। जैसे पथ, पथ मीन्स राह या रास्ता। डगर भी होता है, डगर भी होता है यहाँ पे। बादल, बादल का घन, मेघ, हाथ का हस्त, कर या पानी, पानी नहीं पानी होता है। पृथ्वी, भूमि, धरती, धरा। इसी तरह से ओ, इनके अलावा कोई और दो लिखना चाहते हो तो वो भी लिख सकते हो, ठीक है बेटा। आगे है आग, आग का अग्नि, ज्वाला, कमल, जलज, नीरज, ये कमल के और नाम है। अब आगे कह रहा है माली फूल तोड़ता है, वाक्य में फूल कर्म है, मतलब माली काम कर रहा है, क्या काम कर रहा है? फूल तोड़ना है ना, तो फूल यहाँ पे कर्म है। इसी प्रकार कुछ वाक्य लिखो और उसमें कर्म को रेखांकित करो। कि बेटा वाक्य में कर्ता और कर्म दोनों होते हैं। कर्ता होता है जो करने वाला होता है, कर्म होता है जो काम किया जाता है उसको हम कर्म कहते हैं। जैसे लड़का गेंद से खेल रहा है, लड़का खेल रहा है लेकिन किस से खेल रहा है? गेंद से, तो ये हमारा कर्म है। मैं आम खाता हूं, मैं खाता हूं ये तो काम हो गया, लेकिन क्या काम कर रहा है? आम खा रहा है, इसलिए आम यहाँ पे कर्म है। छात्र पुस्तक पढ़ता है, तो यहाँ कर्म क्या है? पुस्तक। ये जैसे जो जो हमारे ये थे ना कर्म, उसके नीचे मैंने बेटा अंडरलाइन कर दिया है, ठीक है। इसी तरह के तुम और भी अलग इनके अलावा भी वाक्य बना सकते हो, ठीक है। कविता में सुरबाला, माला, प्रेमी, देवता, वनमाली, पथ आदि शब्द आए हैं जो हमने कविता पढ़ी है, है ना। तो कह रहे हैं कि इन शब्दों की जगह पर सुरबालाओं, सुरबाला की जगह सुरबालाओं, माला की जगह मालाओं, वनमाली की जगह वनमालियों, यानी कि बहुवचन पथों का प्रयोग करते हुए कविता को दोबारा लिखो। तो यहाँ हमने लिख दिया, पहले कविता में क्या था, चाह नहीं मैं सुरबाला के गहनों में गूथा जाऊं, ऐसे ही था ना। लेकिन अब हमने सुरबाला की जगह क्या लिख दिया, सुरबालाओं, एक से ज्यादा सुरबालाओं के गहनों में गूथा जाऊं। चाह नहीं प्रेमियों मालाओं में, बिंद प्यारी को ललचाऊं। प्रेमी का क्या बनाया था यहाँ पे? प्रेमियों बहुवचन बना दिया बेटा। चाह नहीं देवताओं के सिर पर, देवता पहले देवता था ना, और अब आ गया देवताओं के सिर पर चढ़ूं, भाग्य पर इठलाऊं। तोड़ लेना वन मालियो, वन मालियों, घने सारे वनमाली हो गए ना बेटा यहाँ पे। उन पथों, प्लूरल हो गया, बहुवचन हो गया। तुम देना फेंक, मातृभूमि पर शीश चढ़ाने जहां जाते हैं वीर अनेक। तो ये लाइन हमने पूरी लिखी नहीं है, ये पूरी कर लेना तुम, ठीक है। ऐसे ऐसे हम कर देते हैं, ठीक है। तो बेटा ये इसमें ये बहुवचन लिख दिया तो इनकी लय थोड़ी कम जम रही है ना, है ना। ये परिवर्तन आ गया, पहले सुरबाला था, अब सुरबालाओं आ गया। चाह नहीं प्रेमियों, एक से ज्यादा की बात हो रही है इन सारों जो भी शब्द हमने लिखे हैं उन सब में, ठीक है बेटा। अब आगे हमारे पास है यह भी करें। क्या करें भाई? जब आप किसी फूल को देखते हैं तो उसकी क्या चीज आपको ज्यादा पसंद आती है? जैसे गुलाब देखा तो गुलाब कैसे? गुलाब जल ज्यादा पसंद होता है। क्यों? उसका रस। क्यों? क्योंकि वह शीतलता देता है, ठंडक देता है बेटा। उसके बाद है केवड़ा। केवड़े का भी रस ही होता है और इसकी सुगंध बहुत अच्छी होती है, सिर में भी डालते हैं बेटा। चमेली, चमेली की पत्तियां कैसे, उनकी बनावट बहुत अच्छी होती है और उसका रस भी निकाला जाता है तो उसमें सुगंध आती है। गेंदा, गेंदा किस लिए पसंद होता है? गेंदे की पंखुड़ी, और उनमें सुगंध बहुत ज्यादा आती, बहुत अच्छी सुगंध लगती है गेंदे की, सूंघते हैं ना। हाँ, तो ये कुछ फूल, इनके अलावा कोई और फूल भी लिख सकते हो तुम। लिख सकते हो मरवा, मरवे का सुगंध के कारण होता है ना। सूरजमुखी सुंदर दिखता है वो। तो इस तरह से जो भी तुम्हें अच्छा लगता हो, जिस वजह से लग रहा हो, उसको यहाँ लिख देना। और यहाँ पे उसकी कौन सी चीज तुम्हें पसंद है वो लिखना है, और यहाँ पे क्यों पसंद है ये कारण लिखना है, ठीक है बेटा। इस वर्ग पहेली में विभिन्न फूलों के नाम दिए गए, छांट कर लिखो। यहाँ पे बेटा फूलों के नाम दे रखे, मैंने तुम्हारी सुविधा के लिए ना इसमें गोले लगा दिए ताकि तुम यहाँ से आराम से देख लो, पहचान में आ जाए, और फिर नीचे लिख लो। ये मैंने इसमें से छांट के और नीचे लिख दिया, जैसे सदाबहार, सदाबहार, ये मैंने सदाबहार लिख दिया। उसके बाद डहेलिया, डहेलिया, ये डहेलिया लिख दिया। या नीचे मैंने लिख दिया इनमें से छांट के। इनके अलावा कोई और भी फूल हो तो वो तुम निशान लगा लेना और या नीचे लिख लेना, ठीक है बेटा।
अब बेटा आगे कह रहा है, चाह नहीं प्रेमी माला में बिन प्यारी को ललचाऊं, माला फूलों से बनाई जा सकती है, बताएं और किस किस चीज से माला बनाई जा सकती है। किस किस चीज से बना सकते हैं बेटा? मोतियों की माला, चंदन की माला भी होती है ना, कहीं घूमने जाते तीर्थ स्थान पे तो वहां पे मिलती है। तुलसी की माला ये भी मिलती है, सिक्कों की माला ये भी मिलती है, नोटों की माला कोई फंक्शन वगैरह होता है तो पहनाते हैं इसमें, रुद्राक्ष की माला ये भी होती है ना, है ना बेटा। तो बेटा इसी के साथ ये लेसन हमारा कंप्लीट हो जाता है। पूरे लेसन को तुम बहुत अच्छे से याद करना, इसका सरलार्थ सहित प्रसंग भी याद करना और पूरे लेसन को इसको कंप्लीट करना, अपनी नोटबुक में भी लिखना, अच्छे से लर्न कर लेना, ठीक है। Thank you.